तो नमस्कार, आपकी सफलता ही मेरा मिशन है। GYANKOSH Education पर आपका अभिनंदन है। मित्रों, आज आपके सामने हिंदी साहित्य के महत्वपूर्ण प्रश्नों से संबंधित कुछ श्रृंखला लेकर के उपस्थित। इसमें 50 प्रश्न, अति महत्वपूर्ण 50 प्रश्न आप पढ़ेंगे। और <clears throat> मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आपका कंप्लीट कोर्स GYANKOSH Education तैयार करवा रहा है। आपके पास 45-46 दिन का समय बचा हुआ है, 17 अक्टूबर को आपको एग्जाम देना है, ठीक है ना। तो इसलिए जो है कि आपका पूरा का पूरा कोर्स जो आपके सिलेबस के हिसाब से है, और आप ए, हो सकता है वीडियो देख भी चुके हो जो मैं सिलेबस का मैं वीडियो डाला हूँ कि कौन-कौन से सिलेबस हैं, क्या परीक्षा का पैटर्न है, सहायक अध्यापक के परीक्षा का पैटर्न क्या है, आ, फिर हेडमास्टर यानी कि प्रधानाध्यापक के परीक्षा का पैटर्न क्या है, इंटरव्यू और फिर मौखिक पर कुल कितने कितने अंक निर्धारित हैं, इन सब सारी चीज़ों का वीडियो आप देख चुके होंगे। नहीं देखे होंगे तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जा कर के देख लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ से आपको आदिकाल से लेकर के लास्ट तक जो आपका सिलेबस है 40 दिन में मैं तैयार करवा दे रहा हूँ, क्योंकि रोज़ 2-3 वीडियो आपको यहाँ से मिलेगा और इस तरह से सिलेबसवार आपकी तैयारी हो जाएगी, कहीं आपको जाने का आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक और शेयर भी करते रहिए। और आप हो सकता है किसी और वीडियो का डिमांड करना चाहते हो तो स्वागत है, आप बता दीजिए सर इस टॉपिक पर वीडियो ला दीजिए, मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा और इसके माध्यम से आपकी पूरी तैयारी करवा दिया जाएगा, ठीक है। चलिए आज हम लोग चलते हैं अपने टॉपिक पे और आज का हम लोग क्वेश्चनों की श्रृंखला देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, अंग्रेजी भाषा को शिक्षा के माध्यम से आरंभ किया गया, किसके द्वारा आरंभ किया गया? तो दोस्तों बहुत कम लोग जानते हैं, लेकिन जानना जरूरी है, लॉर्ड मैकाले के द्वारा किया गया। <clears throat> दूसरा, हिंदी का आदि कवि किसे माना जाता है? तो बार बार परीक्षा में पूछा जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट, आप इसको तैयार कर लीजिए। स्वयंभू हैं। हिंदी का प्रथम उपन्यास कौन माना जाता है? परीक्षा गुरु है, और इसके लेखक कौन है? श्रीनिवास दास, ठीक है ना। श्रीनिवास दास ये वमत नहीं है, श्रीनिवास दास सीधे आप जान लीजिए, ठीक है ना। हम्म, आगे देखिए, हिंदी का प्रथम एकांकी कौन सा है? एक घूंट। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत अच्छा प्रश्न है ये, इसमें से दो चार प्रश्न आपकी परीक्षा में आ सकते हैं, इसलिए खूब बढ़िया तैयार कर लेंगे। हिंदी का प्रथम पात्र कौन सा है ना, समाचार पत्र है, पत्र है, पात्र नहीं पत्र, ये, ये यहाँ आ का मात्रा नहीं रहेगा। हिंदी का प्रथम पत्र कौन सा है? तो उदंत मार्तंड है, ठीक है ना। इसका पीडीएफ भी आपको मिलेगा मेरे टेलीग्राम चैनल से, उसका लिंक नीचे दिया हुआ है और पीडीएफ में आपको करेक्शन करके मैं दूंगा, ठीक है ना। कुछ मात्रागत अशुद्धियाँ हो गई हैं टाइप करते समय, हो जाती हैं, इंसान से हो गलतियाँ होती हैं, ठीक है ना, तो इसको सही करके आपको मिलेगा। हिंदी की प्रथम पत्रिका कौन सी है? संवाद कौमुदी है। हिंदी की वर्णमाला में कितने स्वर और कितने सम स्वर होते हैं, ये देखिए, स्वर ग्यारह, समस्वर तैंतीस। समस्वर का मतलब इसको व्यंजन में हम कह सकते हैं, ठीक है। अगला देखिए, अगला प्रश्न, हिंदी के किस समाचार पत्र में खड़ी बोली को मध्य देशीय भाषा कहा गया? तो बनारस अखबार में कहा गया। नौवां प्रश्न, हिंदी के प्रथम कवि कौन है? तो सिद्ध सरहपा नौवीं शताब्दी के रहे हैं। हिंदी का प्रथम गद्यकार कौन है? तो लल्लू लाल जी हैं। फिर ग्यारहवां क्वेश्चन देखिए, आ, हिंदी के समाचार प्रथम सर्वप्रथम गीत लेखक कौन है? तो विद्यापति हैं। फिर हिंदी के सर्वप्रथम दैनिक समाचार पत्र कौन सा है? सुधावर्षण है। प्रथम दैनिक, क्या पूछ रहा है? दैनिक समाचार पत्र। अगर केवल समाचार पत्र पूछता या पत्र पूछता तो उदंत मार्तंड होता, ठीक है ना। हिंदी के सर्वप्रथम प्रकाशित पत्र का नाम क्या है? उदंत मार्तंड। बात आ गई सामने। अजंता की गुफा किस धर्म से संबंधित है? किससे है? बौद्ध धर्म से संबंधित है, ठीक है ना। ओके, आगे बढ़ते हैं। अटल बिहारी वाजपेयी हिंदी विश्वविद्यालय कहाँ है? तो ये दोस्तों ये है भोपाल, मध्य प्रदेश में। अतीत के चलचित्र के रचयिता कौन है? तो ये है महादेवी वर्मा। अपभ्रंश का वाल्मीकि किसे कहा जाता है? बहुत अच्छा प्रश्न है। अपभ्रंश का वाल्मीकि स्वयंभू को कहा जाता है। अपभ्रंश भाषा के प्रथम व्याक व्याकरणाचार्य कौन थे? तो ये हेमचंद को माना जाता है। अपभ्रंश के कृष्ण काव्य के प्रणेता कौन है? तो दोस्तों ये माना जाता है पुष्पदंत को माना जाता है। अबला जीवन हाय तुम्हारी यही कहानी, आंचल में दूध और आंखों में पानी, उपयुक्त पंक्ति में पंक्ति किस काव्य से ली गई है? तो यशोधरा से ली गई है। अभिलेखों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो इपिग्राफी कहलाता है। अभी हलाहल रस भरे स्वेद श्याम रतनार जियत मरत झुक झुक परत जे चितवर एक बार, यह जो है कि पंक्ति बहुत फेमस है और यह किसका है? यह है रसलीन का। <clears throat> अमीर खुसरो ने किस किसके विकास में अग्रणी भूमिका निभाई है? तो दोस्तों ये है आपका खड़ी बोली में।
आगे देखिए, अमीर खुसरो ने जिस मुक्करियों, पहेलियों और दो सुखनों की रचना की है उसमें मुख्य भाषा क्या है? तो खड़ी बोली है। ठीक है, आगे देखिए, अवधी भाषा के सर्वाधिक लोकप्रिय महाकाव्य कौन सा है? तो रामचरित मानस। अशोक के फूल निबंध संग्रह के रचनाकार कौन है? हजारी प्रसाद द्विवेदी। अष्टछाप के सर्वश्रेष्ठ भक्ति कब कौन है? तो कौन है? सूरदास। आंखों की किरकिरी होने का अर्थ क्या है? अप्रिय लगना। आंसू काव्य के रचयिता कौन है? जयशंकर प्रसाद। ठीक है ना। आगे देखिए, आंचलिक रचनाएं किससे संबंधित होती हैं? तो ये दोस्तों ये होता है क्षेत्र विषय से संबंधित। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने त्रिवेणी में किन महाकवियों की समीक्षाएं प्रस्तुत की हैं? सूर, तुलसी और जायसी। आत्मजयी के रचनाकार कौन हैं? तो आत्मजयी के हैं कुंवर नारायण। आत्मनिर्भरता निबंध के रचनाकार कौन है? तो यह हो जाएगा बालकृष्ण भट्ट। आधुनिक मानव के हाल के पूर्वज कौन है? तो इसका नाम है क्रोमैगनन मनुष्य। आधुनिक युग की मीरा किसे कहा जाता है? तो यह कहा जाता है महादेवी वर्मा को। आधुनिक युग के चरण कौन है? आधुनिक युग के चरण कौन है? तो यह रामधारी सिंह दिनकर। ठीक है ना। आगे देखिए, आंध्र प्रदेश की राजकीय भाषा कौन है? तेलुगु। आसमान पर चढ़ाने का क्या अर्थ है? अत्यधिक प्रसन्न करना। इतिहास शब्द को शुद्ध विशेषण, इतिहास शब्द का शुद्ध विशेषण क्या है? तो हो जाएगा ऐतिहासिक। चालीसवां नंबर का क्वेश्चन देखिए, ईदगाह कहानी के रचनाकार हैं मुंशी प्रेमचंद। और फिर उर्दू किस भाषा का शब्द है? तुर्की का। एक नार पिया को भानी तनवा को सगरा ज्यों पानी, यह पंक्ति किस भाषा की है? तो क्या हो जाएगा? ब्रज भाषा की है। आगे देखिए, एक भारतीय आत्मा किसे कहा जाता है? तो दोस्तों एक भारतीय आत्मा कहा जाता है माखनलाल चतुर्वेदी को। आस्ट्रिक भाषा समूह की भाषाओं में बोलने वाले को क्या कहा जाता है? किरात। आगे देखिए पैंतालीस, कटकटान कवि कुंजर भारी, दुहबुद दंड तमक महामारी, डोलत धरन सभा खस खस खसे चल भाज भय मा, मारुत गसे। यह जो है कि किसकी है काव्य पंक्ति? यह क्या है? तुलसी दास की है। किसकी है? यह तुलसी दास की है। कठिन काव्य का प्रेत किसको कहा जाता है? तो दोस्तों कठिन काव्य का प्रेत जो है कि केशव दास को कहा जाता है। आगे देखिए, कथा सम्राट किसे कहा जाता है? तो कथा सम्राट किसे कहा जाता है? मुंशी प्रेमचंद को कहा जाता है। कबीर की भाषा क्या थी? तो कबीर की भाषा सड़ुकड़ी थी।
कलम का सिपाही किसे कहा जाता है? तो कलम का सिपाही मुंशी प्रेमचंद को कहा जाता है। कलम की सिपाही क्या है? तो दोस्तों ये है एक जीवनी। इस तरह से आपके 50 प्रश्नों का श्रृंखला कंप्लीट हुआ। इसके बाद फिर 50 क्वेश्चन और ला करके हम आपका 100 क्वेश्चन करवा देंगे। और बस इतना मैं ज़रूर बताऊंगा कि मैं व्याख्यात्मक प्रश्न पहले कराऊंगा, उसका प्रैक्टिस सेट उसके बाद में डाल दूंगा। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में।